Hi everyone, welcome back. My name is Galaxy Parmar and as you all know कि मैं इस चैनल पे पढ़ाती हूँ Class 10th को Algebra and Geometry. Yes, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो मैं बता देती हूँ कि इस चैनल पे आपको Algebra and Geometry के पूरे प्रैक्टिस सेट, प्रॉब्लम सेट के वीडियोस मिल जाएंगे। और प्रैक्टिस सेट और प्रॉब्लम सेट के वीडियोस के अलावा मैं इस चैनल पे बहुत सारे स्टडी मटेरियल्स भी देती रहती हूँ और हम exam के टाइम में, Board exam के टाइम में लाइव सेशन भी कंडक्ट करते हैं इस चैनल पे। ओके, तो जल्दी से मैं आपको फटाफट आज हम क्या करने वाले हैं, जैसे कि आपको पता होगा कि हमने थ्योरम की सीरीज जो है वो लॉन्च की है, मतलब मैं एक वीडियो में एक थ्योरम करा रही हूँ। तो अभी जैसे कि आप लोग को पता होगा जो हमारा chapter नंबर 1 Similarity है, इसमें टोटल 4 थ्योरम्स है, जैसे BPT and converse of BPT है, बट कन्वर्स ऑफ बीपीटी का प्रूफ तो exam में नहीं आता है, ठीक है। कन्वर्स ऑफ बीपीटी का आपको आ, मतलब पता होना चाहिए क्योंकि वो क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको हेल्प तो करेगा बट प्रूफ नहीं आएगा। हम प्रूफ की बात कर रहे हैं कि कौन कौन से प्रूफ exam में आ सकते हैं, वो थ्योरम मैं आपको करा रही हूँ। तो बीपीटी आता है, उसके बाद property of an angle bisector of a triangle भी आता है जिसको बोलते हैं angle bisector theorem, and then property of three parallel lines and their transversal. तो ये तीन थ्योरम हमारे हो चुके हैं, ठीक है, chapter नंबर 1 Similarity से। अभी एक लास्ट थ्योरम आज बचा है, वो आज हम कंप्लीट कर लेंगे तो हमारा जो chapter नंबर 1 Similarity है उसके सारे थ्योरम्स हो जाएंगे। Then we will start with chapter number 2 के थ्योरम्स। ओके, आई होप आप रेडी हो, लेकिन उससे पहले कुछ एक बहुत इंपॉर्टेंट बात बताना चाहती हूँ कि अगर आप मुझसे लाइव सीखना चाहते हो तो हमारा एक ऐप है, तो ये ऐप जरूर आप Download कर लेना प्ले स्टोर से, ठीक है। अगर आप Android यूजर हो तो प्ले स्टोर में आपको ये Galaxy of Maths का ऐप मिल जाएगा, तो जल्दी से इसको इंस्टॉल कर लो और इंस्टॉल करने के बाद इसमें साइन अप कर लेना फटाफट। कैसे साइन अप करोगे तो जल्दी से मैं 2 मिनट में प्रोसेस बताती हूँ, क्योंकि इस ऐप के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं अभी आपको फटाफट बता देती हूँ। फिर देखो यहाँ पे आप क्या करना कि यहाँ पे यूज अनदर मेथड, यानी कि आप व्हाट्सएप से भी लॉगिन कर सकते हो या फिर आप अपना जो नंबर है नंबर टाइप करना, नंबर टाइप करना और आपको उस नंबर से ओटीपी आएगा, उस नंबर में ओटीपी आएगा, वो ओटीपी टाइप कर लेना एंड आप लॉगिन कर लोगे। ओके, और ये है हमारा होम पेज। अब यहाँ पे देखो ये होम पेज चेंज होता रहता है, मतलब मैं मतलब इसमें होम पेज है यार, कुछ नया चीज आता है तो वो एडअप कर लेती हूँ। तो हाँ, ये होम पेज है फिलहाल। और देखो यहाँ पे आपको जैसे दिख रहा होगा कि यस यूनिवर्स बैच, एक बात बता देती हूँ कि Class 10th के लिए ये सबसे पहला हमारा जो बैच है वो लॉन्च हुआ है इस ऐप में। अगर आप इस बैच, इस बैच में एनरोल करना चाहते हो तो जल्दी से ये ऐप Download कर लेना। तो यहाँ पे देखो आपको नीचे तीन, तीन नहीं सॉरी चार ऑप्शंस मिलेंगे, home, store, chats and profile. तो आपको क्या करना है, स्टोर में जाना है, स्टोर में। तो फ्यूचर में अगर कोई भी कोर्स आता है ना तो वो स्टोर में आएगा। तो फिलहाल अभी एक हमारा बैच लॉन्च हुआ है यूनिवर्स बैच, जिसमें आपको पूरा यूनिवर्स मिलने वाला है Algebra and Geometry का। यस, फिलहाल तो यहाँ पे जो प्राइस है वो डिस्काउंटेड प्राइस है, मतलब कि यहाँ पे आपको डिस्काउंट दिखाया है, बट अभी फिलहाल ये डिस्काउंट जो है वो बंद हो गया है। लेकिन टेंशन मत लेना, बहुत जल्द 2-3 दिन में ये डिस्काउंट फिर से आने वाला है, तो जल्दी से, और ये फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स को ही ये डिस्काउंट मिलने वाला है, ठीक है।
तो अभी आप देखोगे तो पूरा प्राइस है 2499 प्राइस आपको दिखेगा अगर आज आज मतलब फर्स्ट जून को अगर आप Download करते हो तो ये ऐप और देखोगे तो ये प्राइस है। तो बहुत ही जल्द फिर से ऑफर आने वाला है, तो जल्दी से फर, फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट को ही ये ऑफर मिलने वाला है, आ, आ, थोड़ा ऑफर मिलने वाला है, तो देख लेना, ठीक है। हाँ, तो आप क्या कर सकते हो, इस ये जो बैच है इसमें एनरोल कर सकते हो। मैं इस बैच के बारे में आपको आगे बताती हूँ कि क्या क्या मिलेगा। अगर आपको एनरोल करना है तो इसमें I am interested पे क्लिक कर लेना, उसके बाद आपको एक व्हाट्सएप पे मैसेज आएगा और यहाँ से बाय नाउ, बाय नाउ करना और फिर यहाँ पे आप जो भी यूपीआई से आप जो बाय कर, करना चाहते हो तो वो कर लेना, ठीक है। एनरोल हो जाना तो पे नाउ में कर लेना और आपको रिसिप्ट भी आ जाएगा अपने व्हाट्सएप, आपके व्हाट्सएप ग्रुप, व्हाट्सएप पे, ठीक है, एंड डन। और उसके बाद जैसे ही आप यूनिवर्स बैच में एनरोल करते हो ना, एक बहुत बढ़िया बात क्या होती है पता है कि यहाँ पे आपको चैट्स में ना, चैट्स में यूनिवर्स बैच का एक ग्रुप फॉर्म हो जाता है। तो ये जो यूनिवर्स बैच का जो ग्रुप है ना, मतलब कि आपको जैसे व्हाट्सएप ग्रुप होते हैं उसमें, वैसे ही यहाँ पे इसी ऐप में एक ग्रुप आएगा, यूनिवर्स बैच का ग्रुप आ जाएगा और वहां पे वही बच्चे हैं जिसने यूनिवर्स बैच में एनरोल किया हुआ है, ठीक है। तो आप ऑटोमेटिकली यूनिवर्स बैच के ग्रुप में आ जाओगे। ओके डन। और अगर आप iOS यूजर है तो टेंशन मत लेना, माई इंस्टीट्यूट करके आपको ऐप Download करना पड़ेगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दी है मैंने सब कुछ। और आपको एक ORG कोड पूछेंगे तो ये हमारा ORG कोड है hdzhvw एंड फिर बाकी का प्रोसेस पूरा सेम है, वैसे ही आप एनरोल कर लेना, ठीक है। अब मैं बताती हूँ कि यूनिवर्स बैच में आपको क्या मिलेगा। ये महाराष्ट्र का सबसे पहला और बहुत ही धमाकेदार अलजेब्रा एंड Geometry का बैच होगा। अगर आपको नहीं पता है, मैं लास्ट फोर ईयर से यूट्यूब पे पढ़ा रही हूँ, तो आप कोई भी मेरा वीडियो देख लेना, आपको पता चल जाएगा मैं कैसे पढ़ाती हूँ, ठीक है। Live classes 10 जून से स्टार्ट होने वाले हैं, बच्चा पार्टी जल्दी से आ जाओ। फिर हम लोग पूरा अलजेब्रा एंड Geometry को डिटेल में स्टडी करेंगे, Complete Syllabus करेंगे, प्रैक्टिस सेट, प्रॉब्लम सेट, सब कुछ करने वाले हैं। और क्रैश कोर्स आपको फ्री मिलेगा। जो इस बैच में एनरोल करने वाला है ना, तो नवंबर या नवंबर दिसंबर में हम लोग एक कैश, कैश बोल रही हूँ, देखो वाह, क्रैश को लॉन्च करने वाले हैं, तो वो आपको क्या मिलने वाला है, फ्री मिलने वाला है, ठीक है। तो कोई टेंशन ही नहीं है। फिर आपको Handwritten Notes मिलेंगे अलजेब्रा एंड Geometry के पीडीएफ के फॉर्मेट में, एंड आपको Previous Year Question Papers भी मैं देने वाली हूँ चैप्टर वाइज अरेंज करके, ठीक है। और आपको टेस्ट, हर chapter के बाद हम टेस्ट लेने वाले हैं, एमसीक्यू टेस्ट, सब्जेक्टिव टेस्ट सब लेंगे। और हम हर chapter के बाद एक डाउट सेशन भी लेंगे, तो doubt-clearing session भी होगा हमारा, और Board exam के पहले लाइव भी होगा हमारा, और आपको पर्सनल अटेंशन वगैरह सब मिलेगा, ठीक है। मैंने एक पूरा वीडियो बनाया है इसके ऊपर, तो आप देख लेना, एनरोल फटाफट कर लेना। अभी प्राइस जो है वो आपको दिखेगा 2499, क्योंकि डिस्काउंट चला गया है, क्योंकि ये बैच बहुत पहले लॉन्च हो गया था तो डिस्काउंट चला गया है। अभी फिर से न्यू डिस्काउंट आएगा, लेकिन उससे पहले आप ये प्लीज़ Download करके रख लो ऐप, ठीक है। ओके चलो अब स्टार्ट करते हैं, बाद में और बताऊंगी। हाँ चलो यहाँ पे देखो क्या दिया है, theorem of areas of similar triangle. ये थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये थ्योरम जो है ना वो हमारे 1.4 वाला थ्योरम है।
जो ये थ्योरम है ना, एक थ्योरम है और इस एक थ्योरम के ऊपर पूरा हमारा प्रैक्टिस सेट 1.4 डिपेंड करता है। तो यहाँ पे देखो थ्योरम का नाम क्या है पहले उससे समझ जाओ। क्या दिया है, theorem of areas of similar triangle. इसका मतलब क्या है कि उल्टा पढ़ो, उल्टा मतलब पीछे से पढ़ो। क्या बोला है कि जो सिमिलर ट्राइंगल्स है ना उनके एरियाज के बारे में ये थ्योरम है। समझ में आया? हाँ, जो सिमिलर ट्राइंगल्स है ना, दो ट्राइंगल सिमिलर्स है, उनके एरियाज के बारे में कुछ ये थ्योरम है, समझ लो। ओके, अतः अपन वाचूया क्या दिया थ्योरम का स्टेटमेंट। ये थ्योरम का स्टेटमेंट है, थ्योरम का स्टेटमेंट आपको Board exam में दिया रहता है, ठीक है। क्या दिया है, when two triangles are similar, अगर दो ट्राइंगल क्या है सिमिलर है तो क्या होता है, the ratio of areas of those triangle is equal to ratio of square of their corresponding side. Square word बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे देखो क्या दिया है कि मान लेते हैं कि दो ट्राइंगल्स क्या है सिमिलर है। तो अब देखो मैं फटाक से डायग्राम भी मैं आपके सामने बनाऊंगी, क्योंकि है ना एक तो है ना टीचर क्या है पहले से सब बना के आ जाते हैं और एक होता है कि आपके सामने बनाया जाता है तो आपको थोड़ा वो फीलिंग आता है, बरोबर। तो हाँ यहाँ पे देखो सपोज करो कि हमारे पास क्या है, ये दो ट्राइंगल्स है, तो इसका नाम है मान लेते हैं ए बी सी और ये है दूसरा ट्राइंगल पी क्यू आर। अब यहाँ पे ना ये दोनों ट्राइंगल्स क्या हो गए, सिमिलर हो गए। ये हमारा गिवन वाला पार्ट है। तो यहाँ पे देखो मैंने लिख दिया triangle ABC is similar to triangle P Q R. तो यहाँ पे ये थ्योरम क्या बोलता है कि अगर दो ट्राइंगल क्या है सिमिलर है, यानी कि triangle ABC is similar to triangle P Q R, तो क्या होता है, if triangle ABC is similar to triangle P Q R then, then क्या, क्या ये थ्योरम क्या देता है, then this theorem says that कि ये दोनों ट्राइंगल का एरियाज का जो रेशियो होगा, ये दोनों ट्राइंगल के एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of ratio of square of ratio of square of their corresponding side. तो यहाँ पे करस्पॉन्डिंग साइड कितने हैं, हमारे सिमिलर ट्राइंगल के पास तो तीन तीन करस्पॉन्डिंग साइड होते हैं ना, तो ए बी और पी क्यू करस्पॉन्डिंग साइड है। तो यहाँ पे ऐसे लिख सकते हो कि ये दोनों ट्राइंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of ratio of square of their corresponding side. तो करस्पॉन्डिंग साइड के स्क्वायर का रेशियो लेना है, that is A B square upon P Q square and that is equal to, अभी एक करस्पॉन्डिंग साइड नहीं होता है, तीन तीन करस्पॉन्डिंग साइड होते हैं, तो तीनों लिख दो, that is, that is equal to B C square upon Q R square, that is B C square upon Q R square and that is equal to last A C square upon P R square, that is A C square upon P R square. तो ये है हमारा थ्योरम कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर होंगे तो आपको ये मिलेगा, क्या मिलेगा कि उनके एरियाज का जो रेशियो होगा वो किसके इक्वल होगा, that is equal to ratio of square of their corresponding side. इसका मतलब क्या होता है आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, देखो मैं बताती हूँ। जैसे मान लेते हैं कि ये जो साइड है वो फाइव है।
और ये जो साइड है वो थ्री है। तो मान लो कि हमको क्या करना है कि इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो दिया है, क्या दिया है कि A B upon P Q जो है वो कितना दिया है फाइव अपॉन थ्री। तो हमको क्या दिया है, इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो दिया है और ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर भी है, तो इनके एरियाज का रेशियो किसके इक्वल होगा, तो इनके एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of square of their corresponding side, मतलब इनके करस्पॉन्डिंग साइड का स्क्वायर का रेशियो लेना है। तो यहाँ पे क्या होगा, ए बी के जगह पे क्या लिखोगे फाइव और यहाँ पे पी क्यू के जगह पे क्या लिखोगे थ्री। तो फाइव का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव और थ्री का स्क्वायर क्या होता है नाइन। तो इनके एरियाज का रेशियो हो जाए, रेशियो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन नाइन। ऐसे क्वेश्चंस कुछ आएंगे, क्वेश्चंस का मैंने बता दिया तो समझ में आ गया क्या है। अरे बाबा क्या मैंने सब भी रफ कर दिया। <laughs> ओके ठीक है, रुको दो मिनट। हाँ तो यहाँ पे देखो क्या होगा, ये मान लेते हैं ये हमारे पास दो ट्राइंगल है, ट्राइंगल एबीसी और ये है हमारा ट्राइंगल पी क्यू आर, और ये दोनों ट्राइंगल्स क्या है सिमिलर। वेरी गुड। तो गिवन मैं लिख रही हूँ कि यहाँ पे जो ट्राइंगल ए बी सी है that is similar to what triangle P Q R. ठीक है, उसके बाद आते हैं नेक्स्ट, क्या प्रूव करना है, क्या प्रूव करना है जल्दी से बोलो कि अगर दो ट्राइंगल्स क्या होते हैं सिमिलर होते हैं तो हम क्या करेंगे, उनके एरियाज का जो रेशियो होगा, देखो मैं लिख रही हूं उनके एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of square of their corresponding side. तो देखो मैं square of their corresponding side लिख रही हूं और फिलहाल हम लोग तीनों करस्पॉन्डिंग साइड लिखेंगे। देखो यहाँ पे बीसी स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा नेक्स्ट क्यू आर स्क्वायर। ठीक है, जगह कम पड़ रही है बट कोई बात नहीं, हम इनको हटाएंगे, हम उनको उधर हटाएंगे, जाओ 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 दो मिनट के लिए उधर जाओ। हाँ, एंड लास्ट हो जाएगा दैट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा AC square upon P R square. तो AC square upon P R square. आप लोग को है ना क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम है ना तीनों करस्पॉन्डिंग साइड का स्क्वायर नहीं लेना रहता है, एक इनफ होता है, मतलब इतना पार्ट भी आप लिखते हो तो इनफ होता है, वो आप समझ जाओगे क्वेश्चन सॉल्व, क्वेश्चन सॉल्व करते टाइम। ठीक है, ये हो गया गिवन, ये हो गया टू प्रूफ। अब चलते हैं प्रूफ की ओर, बट प्रूफ में आपको उससे पहले आपको करना पड़ेगा कंस्ट्रक्शन। क्या कंस्ट्रक्शन करेंगे, एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन होने वाली है, तो be ready for the construction. हम क्या करेंगे, एक परपेंडिकुलर लाइन बनाएंगे, यानी कि हाइट बनाएंगे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ए से हम क्या करते हैं एक परपेंडिकुलर लाइन बनाकर बना देते, मतलब हाइट बना देते, और ये किसको परपेंडिकुलर होगा, ऑब्वियसली बेस को परपेंडिकुलर होगा। इधर भी हम क्या कर लेते हैं, एक हाइट बना देते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये हाइट बन गया। इधर हम लोग नाम लिख देते हैं ये डी और ये लिख देते हैं एस। तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन में हमने क्या लिखा कि ए डी जो है, यहाँ पे देखो ए डी जो है वो परपेंडिकुलर होगा किसको, बी सी को। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे पी एस जो है वो परपेंडिकुलर है, पी एस जो है वो परपेंडिकुलर है किसको, क्यू आर को। तो आई थिंक आपको गिवन समझ में आ गया होगा, टू प्रूफ समझ में आ गया होगा। अभी हम स्टार्ट करेंगे विद प्रूफ, लेकिन प्रूफ से भी पहले एक गिवन में दो तीन चीजें आप पहले ही लिख के रख दो क्योंकि वो काम आएगी। देखो ध्यान देना, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो आपका पहले तो पता होना चाहिए कि जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो हमको क्या पता है कि इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होता है, राइट। तो यानी कि हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे A B upon P Q, देखो ध्यान से देखना, यहाँ पे मैं जो लिख रही हूँ ए बी अपॉन क्या, A B upon P Q That is equal to what, that is equal to B C upon Q R, है ना, B C upon Q R. Okay, ये दोनों ही लिखना है, एक्स्ट्रा अननेसेसरी मत लिखो। ए सी अपॉन पी आर लिखने की कोई जरूरत नहीं है, दो इनाफ है। तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होगा। और दूसरी बात, जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो इनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स कॉन्ग्रेंट भी होते हैं। तो ये जो एंगल बी है और ये जो एंगल क्यू है वो कॉन्ग्रेंट होगा। तो मैं इधर लिख देती हूँ angle B is congruent to angle Q, ठीक है। ये दो चीज गिवन में हमने बाद में लिखी क्योंकि आपको समझना चाहिए मैंने बाद में क्यों लिखा है। ओके डन इतना। ओके अब प्रूफ, अब ये कैसे प्रूव करेंगे, मतलब ये हमारा टारगेट है ना, ये कैसे प्रूव करेंगे। तो एक बात याद रखना, हम लोग है ना इतना प्रूव करेंगे, पहले हम सिर्फ इतना प्रूव करेंगे, एक्चुअली में इतना नहीं, हम क्या करेंगे, ये तीनों का, ये तीनों एक साथ नहीं आएगा, हम कोई तीनों में से एक ही करेंगे। जैसे कि हम क्या करेंगे, करस, ये जो एरियाज का जो रेशियो है ना वो इसके इक्वल दिखाएंगे, इसके इक्वल, ये इजी रहेगा, ठीक है। और फिर ऑटोमेटिकली ये भी आ ही जाएगा, टेंशन मत लो। तो ये दिखाने वाले हैं हम लोग। अब कैसे दिखाए, कैसे दिखाए, देखो गिवन समझा, दो ट्रायंगल सिमिलर है, ठीक है। हमको क्या प्रूव करना है कि जब दो ट्रायंगल सिमिलर होते हैं तो इनके एरियाज का जो रेशियो होता है that is equal to ratio of square of their corresponding side. Square बहुत इंपॉर्टेंट है। कंस्ट्रक्शन में हमने हाइट बना दिया है। अब क्या करें, तो सबसे पहले देखो यहाँ पे एरियाज का रेशियो है। एरियाज का रेशियो कैसे आएगा, तो हमने ना 1.1 में एक कॉन्सेप्ट किया था, क्या, कि दो ट्रायंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होता है, याद है, दो ट्रायंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होता है that is equal ratio of product of their bases and corresponding height, याद है। हाँ, तो हम यही पहला कॉन्सेप्ट यूज करने वाले हैं, स्टार्टिंग यहाँ से होगी, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये दोनों मैं फटाफट लिख रही हूँ, ठीक है, आप है ना अच्छे से देख लेना। तो ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, सिमिलर तो छोड़ो कि हम क्या लिख सकते हैं कि ये जो हमारे दोनों ट्रायंगल है, triangle A B C and हमारा ये जो ट्रायंगल है that is triangle P Q R. तो हमको क्या पता है कि दो ट्रायंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होता है that is equal to ratio of product of their bases and corresponding height. तो बेस और हाइट का प्रोडक्ट लेना है, तो पहला हमारा बेस है बी सी और हाइट है ए डी, और नेक्स्ट हमारा बेस है क्यू आर एंड हाइट है हमारा क्या, नेक्स्ट ट्रायंगल का पी एस, ठीक है। अब इन दोनों को थोड़ा सा क्या कर लेंगे, सेपरेट कर लेंगे, मतलब अलग कर देंगे, मतलब ऐसे लिखेंगे, देखो B C upon Q R अलग हो जा भाई, इंटू, ये दो इंटू साइन थे, एक इंटू में कर दिया इसको, एक में ही बदल दिया, एंड नेक्स्ट हो जाएगा A D upon P S, A D upon P S, equation number one. अब आप बोलोगे मिस ऐसा क्यों किया, तो मैं एक बात बता देती हूँ, यहाँ पे देखना, इसको देखना, यहाँ पे क्या है हमारा B C upon Q R है, राइट। हम क्या चाहते हैं कि ये जो A D upon P S है ना, इसके जगह पे भी क्या आ जाए, B C upon Q R आ जाए। तो क्या हो जाएगा ना कि फिर क्या हो जाएगा, इन दोनों को हम मल्टीप्लाई कर देंगे, तो क्या हो जाएगा B C into B C क्या हो जाएगा, बी सी स्क्वायर, और Q R into Q R क्या हो जाएगा, क्यू आर स्क्वायर, और हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारा टारगेट क्या है कि हमने क्या किया, इनको अलग इसलिए किया क्योंकि हमको क्या करना है, इसके जगह पे क्या लाना है, याद है ना, क्या लाना है, B D upon Q R लाना है, ठीक है। ये देखो ये A D upon P S जो है ना, इसके जगह पे क्या लाना है, B D upon Q R, okay, B D upon Q R लाना है। तो ये कैसे भी करके हम लाएंगे, okay, B D upon Q R नहीं रे, सॉरी मैं भूल गई, बी सी, बी सी, सही सही, sorry sorry sorry, B C upon Q R, okay. तो कैसे लाएंगे, चलो करते हैं। तो ये पहला स्टेप समझा, हाँ वेरी गुड। अब आते हैं और अब देखो मजा आएगा, अब मजा आएगा ना वीडियो। देखो अभी क्या करेंगे हम लोग, ये वाला ट्रायंगल लेंगे, ये वाला ट्रायंगल लेंगे।
ओके, ये वाला ट्राइंगल क्यों ले रहे हैं, क्योंकि देखो इधर ए डी और पी एस है, तो यहाँ पे ये ना ये ट्राइंगल लेंगे, कोई भी आधा ट्राइंगल लो, मतलब ये वाला ट्राइंगल ले लेते हैं। अब इन दोनों ट्राइंगल को हम क्या दिखाएंगे, सिमिलर दिखाएंगे। तो वैसे भी ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है यार, अभी इतना तो आपको पता ही होगा क्यों सिमिलर है, बताओ, बहुत ईजी है। ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर हो जाएंगे by angle angle test of similarity. क्यों? क्योंकि देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल दोनों का क्या है, ईच 90 डिग्री, ओके। और ये जो एंगल बी है और ये जो एंगल क्यू है वो क्या है, कॉन्ग्रेंट है। क्यों? गिवन, बिकॉज ये देखो मैंने ऊपर पहले ही लिख दिया था, आप समझा इसकी इंपॉर्टेंस, गिवन है। तो मतलब ये दोनों ट्राइंगल्स क्या हो गए, हम, मैं इतना डिटेल में नहीं लिख रही बट आप समझ जाना कि जो ट्राइंगल ए डी बी है वो क्या है, सिमिलर है ट्राइंगल पी एस क्यू को, पी एस क्यू को क्यों सिमिलर है, तो बहुत ही सिंपल फंडा है, लिख देंगे by angle angle test of similarity, by angle angle test of similarity. अगर ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है तो हम क्या बोल सकते हैं, इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो क्या हो जाएगा, इक्वल। यानी कि यहाँ पे देखो कौन से करस्पॉन्डिंग साइड लेंगे, that is A D upon P S is equal to A B upon P Q, ठीक है। तो ये करस्पॉन्डिंग साइड लेंगे हम लोग, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, A D upon P S is equal to क्या लिख रहे हैं, ए बी, देखो इधर से देख रही हूं मैं, A B upon P Q, क्या हो जाएगा, A B upon P Q, that is corresponding sides of similar triangle हो गया, ठीक है। और अब भी मैं एक बात बताऊं, हमारा आंसर आ चुका है अगर आप गौर से करोगे तो। देखो फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप हमने बोला कि ये दोनों ट्राइंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of product of their bases and corresponding height. फिर दोनों को अलग करके इक्वेशन नंबर 1 दे दिया। अब हमने क्या किया, ये वाला ट्राइंगल लिया और ये वाला ट्राइंगल लिया, इन दोनों ट्राइंगल को सिमिलर बताया by angle angle test of similarity. अब ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है तो इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो हो गया equal, equation number 2। But, but यहाँ पे देखो, बट गिवन में एक ऑलरेडी हमारे पास एक कुछ बहुत अच्छी चीज है, बट हम क्या बोलेंगे, जो ट्राइंगल एबीसी है एंड ये जो ट्राइंगल पी क्यू आर है वो तो पहले से सिमिलर थे, और ये दोनों सिमिलर होने के कारण इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो जो है ये तो इक्वल है, तो ये मैं इधर कॉपी करके नीचे पेस्ट कर रही हूँ। बट हमारे पास क्या है, ये है, और ये कहाँ से आया, तो ये आया है गिवन से, ये गिवन है, ये गिवन है, और ये हो जाएगा इक्वेशन नंबर 3। अभी आप देखो इक्वेशन नंबर 2 और 3 को देखो, आपने ट्रांसिटिविटी प्रॉपर्टी सुना होगा। यहाँ पे देखो ये जो 1, इसको मान लेते हैं 1, इसको मान लेते हैं 2, और ये 2 है तो ये भी 2 ही होगा क्योंकि ये दोनों सेम है, और ये हो जाएगा हमारा 3। तो यहाँ पे देखो क्या है, 1 is equal to 2, 1 is equal to 2 and यहाँ पे 2 इज इक्वल टू 3 है, तो 1 is equal to 2, 2 is equal to 3, then 1 and 3 क्या हो जाएंगे, equal, then 1 is equal to 3। इसका मतलब ये दोनों इक्वल हो जाएगा, यानी कि ए डी अपॉन, यहाँ पे लिखेंगे A D upon P S जो है दैट इज इक्वल टू क्या आ गया, B C upon Q R आ गया, B C upon Q R आ गया, है ना, फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3। और यही तो हमारा टारगेट था भाई कि A D upon P S के जगह पे क्या आए, B C upon Q R आए, और ये देखो आ गया है फ्रॉम इक्वेशन 2 एंड 3। समझ ल काय पोरानो, बहुत इजी है, 3 स्टेप का काम है। कितने स्टेप का, 3 स्टेप का काम है।
ओके, तो यहाँ पे देख लो, अभी हम यहाँ पे लिखेंगे, ध्यान से देखना, अभी हम यहाँ पे लिखेंगे, हम यहाँ पे बोलेंगे कि फ्रॉम इक्वेशन, देखो कोई बात नहीं, बहुत इजी है, from equation number 2 and 3, from equation number 2 and 3 क्या हुआ कि ये और ये इक्वल आ गया, क्योंकि ये दोनों देखो इक्वल है यहाँ पे रेशियो, ठीक है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे A D upon P S is equal to क्या हो जाएगा, B C upon Q R. So now therefore now equation 1 क्या बन जाएगा, देखो इक्वेशन 1 क्या बन जाएगा, अब मैं इधर ही कट कर देती हूँ, हाँ, तो हम बोलेंगे now equation 1 becomes, now equation 1 becomes क्या बन जाएगा इक्वेशन नंबर 1। इक्वेशन नंबर 1 क्या था, क्या था कि ये दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज का जो रेशियो है, ये दोनों ट्रायंगल्स के एरियाज का जो रेशियो है दैट इज इक्वल टू हमारे पास ये था, क्या था, that is BC upon Q R into क्या था, A D upon P S. But अभी ताजा ताजा फ्रेशली मिला है कि A D upon P S तो इसके इक्वल है, ठीक है, इसको दे देते हैं इक्वेशन नंबर 4। तो फिर यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, A D upon P S को रिप्लेस कर देंगे, दैट इज यहाँ पे आ गया B C upon Q R into इसको रिप्लेस कर देंगे इससे, क्या हो जाएगा ये B C upon Q R से, तो therefore that is equal to B C into B C क्या हो जाएगा, B C square upon Q R into Q R क्या हो जाएगा, क्यू आर स्क्वायर। तो आ गया हमारा आंसर। तो हम क्या बोल सकते हैं कि अगर दो ट्राइंगल्स क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, तो उनके एरियाज का जो रेशियो होता है, देख लो विश्वास नहीं होता है तो हमको क्या मिल गया कि उनके एरियाज का जो रेशियो होगा that is equal to ratio of square of their corresponding side. ये बीसी और क्यूआर करस्पॉन्डिंग साइड ही है। ओके, अब आप बोलोगे मिस ये तो एक ही आया, एक ही रेशियो आया है, मतलब यही आया है, इनका क्या, इनका क्या, ये कैसे आएगा? तो ये टेंशन मत लो, ये ऑटोमेटिकली इक्वल ही होगा, क्योंकि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है तो इनके करस्पॉन्डिंग साइड का जो रेशियो है वो इक्वल ही है ना, करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो ये जो है वो इक्वल ही है, तो इनके स्क्वायर्स भी इक्वल ही होने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख देंगे, देयरफॉर, देयरफॉर, देयरफॉर हमको क्या मिल गया, सिमिलरली, सिमिलरली, सिमिलरली क्या लिखना, सिमिलरली होगा ही नहीं, यहाँ पे हम लोग क्या बोलेंगे कि यहाँ पे हम लोग लिखेंगे, क्योंकि देखो ये दोनों ट्रायंगल क्या है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो इनके एरियाज का जो रेशियो होता है that is equal to ratio of, जब भी दो ट्रायंगल्स क्या होते हैं ना, सिमिलर होते हैं ना, तो आपको तो पता है ना इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो तीनों इक्वल आता है, तो यानी कि यहाँ पे हम लिख देंगे देयरफॉर, देयरफॉर यहाँ पे हमको आंसर आ चुका है, तो यहाँ पे ये आ गया, तो देयरफॉर यहाँ पे सबका स्क्वायर हो जाएगा, A B square upon P Q square is equal to, फिर नेक्स्ट था हमारा B C upon Q R, तो यहाँ पे आ जाएगा B C square upon Q R square, and last हो जाएगा हमारा A C square upon P R square, A C square upon P R square, and ये रहा हमारा आंसर। दैट्स इट, डन, हो गया। तो 3 स्टेप का काम था, तुम लोग इतना इसको लोड में लेके बैठे हुए थे। बताओ हमने क्या किया, आप लोग एक बार स्टेप्स को है ना मन में बोल दो, तुम लोग है ना बोलते नहीं हो, तुम लोग क्या कर रहे हो, रट्टा मार रहे हो, और रट्टा तुमको प्रॉब्लम देता है लाइफ में, ठीक है। हमने क्या बोला कि ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर है, तो नंबर 1 इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल होगा। और ये भी देख लो कि मैं कौन से करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो लेती हूँ, वो भी देखो।
अननेसेसरी इंफॉर्मेशन नहीं हमको भरना है। तो यहाँ पे ये A B upon P Q is equal to क्या हो जाएगा, B C upon Q R, ठीक है। तो ये हो गया। और फिर ये angle A, sorry angle B और एंगल क्यू क्या है, कॉन्ग्रेंट है, हो गया। उसके बाद हमने क्या किया, टू प्रूव लिखा, कंस्ट्रक्शन किया। सबसे पहला स्टेप था ये वाला। उसके बाद हमने क्या किया, ये दो, ये वाले ट्राइंगल और ये वाले ट्राइंगल को हमने दिखा दिया सिमिलर, उससे हमको करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो इक्वल मिला, इक्वेशन नंबर टू। बट हमारे पास क्या था, बट ये था हमारे पास ऑलरेडी, तो हमने टू और थ्री का यूज़ करके ये, ये, ये लाया और उसके बाद हमने ये इसको रिप्लेस कर दिया B C upon Q R से, और देखो ये फटाक से आंसर आ गया, हो गया, ठीक है, हो गया। तो समझ में आया कि नहीं आया, let me know in the comment section. बच्चा पार्टी बहुत ईजी है, आपके बुक में और डिटेल में लिखा है, आप डिटेल में लिख सकते हो, ठीक है। अब आते हैं और मैं आपको इसके, इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज बताती हूँ इस थ्योरम की, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इन शॉर्ट करती हूँ, मैं शॉर्ट में करती हूँ कि देखो आपने ये समझ लिया ना कि अगर ये दोनों ट्राइंगल सिमिलर है, सिमिलर होना बहुत जरूरी है, अगर ये सिमिलर नहीं है तो आप ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं लगा सकते हो। मैं शॉर्ट में करती हूँ। मान लेते हैं ये जो ट्राइंगल है इसका एरिया हम ले लेते हैं ए वन, इस ट्राइंगल का एरिया ले लेते हैं ए टू, और इसकी करस्पॉन्डिंग साइड ले लेते हैं S one and S two, ठीक है। तो इफ ये दोनों ट्राइंगल्स क्या है, सिमिलर है, तो इनके देखो शॉर्टकट में बता रही हूँ, तो इनके एरियाज का जो रेशियो होगा कैसे लिखेंगे, A one upon A two is equal to ratio of square of their corresponding side. बच्चे पता है मैंने ना पांच साल से मैं पेपर चेक कर रही हूँ, ये स्क्वायर वर्ड नहीं लिखते, वो स्क्वायर भूल जाते हैं, तो ये याद रखने का। तो that is equal to S one square upon S two square. लेकिन इसकी एक बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है जो आपको शायद आ, आ, कोई नहीं बताएगा, बट मैं बताती हूँ कि जब भी दो ट्राइंगल्स क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं ना, तो ये तो होता ही है, लेकिन इसके अलावा क्या होता है पता है कि ये दोनों ट्राइंगल्स के एरियाज का जो रेशियो होगा ना, that is equal to ratio of square of their corresponding heights भी होता है। हाँ, तो मान लेते हैं एच वन और एच टू क्या है, ये दोनों ट्राइंगल के करस्पॉन्डिंग हाइट्स है। तो आप देखना जो प्रॉब्लम सेट वन है ना, ध्यान से सुनना, मैं जो क्वेश्चन बोल रही हूँ ना बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी प्रॉब्लम सेट वन का जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है ना, उसमें देखना, उसमें आप ये चीज प्रूफ करोगे कि जब दो ट्राइंगल्स क्या होते हैं, सिमिलर होते हैं, ध्यान देना, जब ये दोनों ट्राइंगल्स क्या है, सिमिलर है, तो इनके एरियाज का जो रेशियो होगा ना, that is equal to ratio of square of their corresponding heights भी होता है। और ये बात आप इस क्वेश्चन नंबर में प्रूव कर लोगे। और ये मैं क्यों बता रही हूँ पता है, क्योंकि ये ना कभी-कभी Board exam में एक ऐसा भी क्वेश्चन आया था कि आपको हाइट्स की वैल्यू दी रहती है, हाइट्स दिया रहता है, मान लो इसका हाइट है, इसका हाइट है मान लो थ्री, इसका हाइट है टू, और बोला कि इनके एरियाज का रेशियो निकालो। तो बच्चे अटक जाते, बच्चे बोलते कि अरे कैसे निकालेंगे, हमको तो ये वाला कॉन्सेप्ट पता है कि इनके साइड के रेशियो का स्क्वायर लेना पड़ता है, ठीक है, लेकिन साइड के स्क्वायर का रेशियो लेना पड़ता है, बट हाइट का नहीं पता होता है किसी को। बट क्योंकि अभी पता है तो आप क्या कर सकते हो, इन दोनों ट्राइंगल्स के एरियाज का रेशियो भी निकाल सकते हो। क्या आएगा आंसर, एच वन के जगह पे थ्री पुट करना, थ्री का स्क्वायर नाइन, एच टू के जगह पे टू पुट करना तो टू का स्क्वायर फोर, तो नाइन अपॉन फोर आंसर आएगा। तो ये ध्यान रखना, ठीक है, ये दोनों याद रखना, इसको दोनों को याद रखना। अब आते हैं और एक क्वेश्चन जाते जाते मैं पता ही है ना आपको एक क्वेश्चन देती हूँ। तो यहाँ पे देखो क्या बोला है कि triangle ABC and triangle P Q R similar है, ट्राइंगल एबीसी का एरिया दिया है 16, ट्राइंगल पी क्यू आर होगा यहाँ पे, थोड़ा सा प्रिंट गलत हो गया है, हाँ तो अरे हाँ, तो ट्राइंगल पी क्यू आर जो है इसका एरिया दिया है हमको ट्वेंटी, सॉरी ट्वेंटी फाइव, हाँ। और हमको क्या करना है कि इनके करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो निकालना है। तो जल्दी से मुझे आंसर कमेंट में बता दो, फास्ट, कम ऑन। और ये भी बताना थ्योरम समझा कि नहीं समझा, हाँ। और बाकी तो ये जो हमारा ऐप है ना, अगर आप यूनिवर्स बैच में एनरोल करते हो ना, तो मान लो कि अगर आपने कभी लाइव क्लास मिस कर लिया तो टेंशन मत लेना, recording available रहता है, offline Download का भी ऑप्शन available है। आप mobile, पीसी, टैबलेट किसी में भी ये offline मतलब सॉरी यूनिवर्स बैच के जो लाइव लेक्चर्स है वो देख सकते हो। चैट वाला ऑप्शन तो ऑब्वियसली available है, तो ये सब है। और हाँ, फ्री, फ्री मटेरियल भी मैंने आपको दिया हुआ है, तो आप लोग जल्दी से ये ऐप Download कर लो। देखो मैं बताती हूँ कहाँ पे मिलेगा फ्री मटेरियल। ये तीन ऐसे डैश दिख रहे, एक दो तीन डैश दिख रहे, यहाँ पे क्लिक करना, यहाँ पे आपको फ्री मटेरियल मिलेगा। फ्री मटेरियल पे क्लिक करना और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स में देखो दो मैंने फोल्डर बनाए, तो Class 10th के ऊपर क्लिक करना और ये आपको मिलेगा। इधर previous years question papers, handwritten notes, handwritten notes आपको मिल जाएंगे। तो मैंने बता देती हूँ एक थोड़ा सा आपको Handwritten Notes का आपको थोड़ा सा हुलिया बता देती हूँ, तो आपको थोड़ा समझेगा कि मैंने ये देखो ये Handwritten Notes है मैंने आपके लिए बनाए हैं। इस Handwritten नोट में आपको पूरा पूरा जो है ना क्या बोलते हैं पूरे कॉन्सेप्ट मिलते हैं, तो आपका एक अच्छा रिवाइज हो जाता है। तो पूरे chapter के Handwritten Notes मैंने दे दिए हैं, तो आपको Download करना है तो ऐप में से आप Download कर लग, कर सकते हो, ठीक है। बहुत यूजफुल है ये नोट्स, आप किसी से भी पूछ लेना, लास्ट प्रीवियस ईयर्स के बच्चे, बच्चे जो है ना उनसे पूछ लेना, बहुत काम आता है ये, ठीक है। तो बस इतना ही आपको बोलना था। I hope आपको समझ में आया होगा आज का वीडियो। और एक बात क्या बोल रही थी मैं, हाँ तो हमारे chapter नंबर 1 के जो वीडियोज़ है ना, जो थ्योरम्स है वो हो चुके हैं, कॉन्ग्रेचुलेशन। अब हम नेक्स्ट chapter 2 से स्टार्ट करेंगे, chapter 2 के जो थ्योरम्स है वो स्टार्ट करेंगे। तो let me in the comment, let me know in the comment section chapter number 2 के कौन कौन से थ्योरम्स आपको चाहिए, वो हम करेंगे, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye and take care.